Good evening Atul, Har Har Mahadev. Thakur ji के चरणों में प्रणाम। आप सभी हेल्दी रहें, स्माइल करते रहें, ऊपर वाले से बस यही कामना है। जय महादेव, हम सबको हेल्दी और सुरक्षित रखें। God bless us everybody here. Thank you Atul so much for these words. Good evening Rashmi, Sanjana, Mohit, जय हिंद भाई, गुलरव, सोनम, नील, मिहिर, प्रगति, अमित सिंह रंधावा, अंजलि, वंदना, दीपिका, बबलू, प्रांजलि, डॉली, अंजलि, रितिका, डोरेमोन, अनुप्रिया, अंकित राणा, नमस्कार भाई, Chetan and the others present out here. चलिए कुछ वर्ड्स हैं स्क्रीन पर, जरा नजर डालिए, इनको सीखते हैं आज और be active. Psyche, psyche, psych बहुत जगह दिखता है, साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजिस्ट, साइकाइट्रिस्ट रोज के शब्द होते हैं भाई। मेंटल कोई भी प्रॉब्लम है तो जरा जाकर उनसे बात कर लीजिएगा। तो ये हमेशा आपके माइंड और ध्यान यहाँ दीजिएगा, कमेंट, uh, साइक, psyche, क्योंकि अगले टेस्ट इसी पे डिपेंडेंट है, तो प्लीज ध्यान दीजिएगा। आपके माइंड और सोल को दिखाता है, जहां पर साइकोलॉजी सबसे बढ़िया शब्द है आपकी सोच दिखाने के लिए, आपकी सोच दिखाने के लिए, psychology relating to your mind और your soul. तो ऐसे बहुत सारे शब्द आ जाएंगे। साइक ऑब्वियसली माइंड और सोल हो गया। psychiatry में आयट्री जो है वो दूसरा शब्द है जिसका मतलब होता है हीलिंग। एक यहां लिख दो, एक वहां लिख देता हूं। हील मतलब सुधारना, सही करना। जब आप आए थे तो नाउन के कुछ वर्ड्स पढ़ाए थे जहां पर हीलिंग शब्द का इस्तेमाल था। क्वार्टर मतलब, I am sorry, physique मतलब द आर्ट ऑफ हीलिंग, किसी चीज को सुधारना, सही करना, जिससे फिजिशियंस बनते थे, और फिजिसिस्ट जिसको फिजिक्स की बहुत अच्छी नॉलेज है। तो हीलिंग iatreia से है, साइक से आपका माइंड और सोल है, दिमाग की परेशानियों को हील करने वाला साइकाइट्रिस्ट, और उस प्रोसेस को आप psychiatry कह सकते हैं। psychiatry और साइकाइट्रिस्ट तीन दिन पहले ही बताया था, आईएसटी लगा के इंसान बनते हैं। तो साइंटिस्ट, टेररिस्ट, आर्टिस्ट, साइकाइट्रिस्ट जो हील करता है, और उस प्रोसेस को आप psychiatry मार्क कर सकते हैं। iatreia हीलिंग आता है, बहुत सारे डॉक्टर्स के नाम में iatreia इस्तेमाल करते हैं। दिस इज पोड, तो पहले यहाँ से podos उठा लाते हैं। ये रहा podos. podos का मतलब होता है फुट, पैर दिखाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। podos मतलब फुट है, पैर दिखाने के लिए, और podos वो फुट वाला हो गया। iatreia मतलब वापस हीलिंग हो गया, जो पैरों की हीलिंग करेगा, पैरों की जो परेशानी होती है उनको हील कर देता है। एक तरह से आप फुट डॉक्टर कह सकते हैं। एक चीज ध्यान रखना, मैं इन शब्दों को नहीं समझा रहा हूं, ये तो सिर्फ एक एग्जाम्पल है, आपको रूट याद रखना है, जिससे कोई नया वर्ड भी मिलेगा तो आप उस पर ध्यान देंगे, कमेंट पे नहीं, यहाँ पे ध्यान देना। तो ये पोड हो गया पैर, iatreia मतलब हीलिंग, पैरों का डॉक्टर। iatreia हमेशा हीलिंग को दिखाता है, चाहे वो साइकाइट्रिस्ट हो दिमाग का, चाहे वो पोडिएट्रिस्ट हो आपके पैरों का, और ऐसे बहुत सारे शब्दों का। soma बॉडी को रिफ्लेक्ट करता है, <clears throat> वो साइक है दिमाग के लिए, soma होता है आपका बॉडी। और जज करना जरा साइको तो दिमाग हो गया, सोमैंटिक यानी बॉडी भी हो गई, तो जिसमें साइक भी है, दिमाग भी है, बॉडी भी है। कई ऐसी बीमारी होती है और ऐसा कई बार होता है, ऐसा कई बार होता है, शायद आपके साथ भी हुआ होगा कि कई बार हम लोग मेंटल स्ट्रेस में होते हैं, अरे यार ऐसा वैसा, उसके चक्कर में तबीयत खराब हो जाती है। कई बार मेंटल स्ट्रेस के चक्कर में आपकी तबीयत खराब हो जाती है, तो वो जो साइको में चीज थी उसका आपके शरीर पर जब इफेक्ट आने लगता है तो उसको साइकोसोमेटिक कहा जाता है। आई रिपीट, ऐसा कई बार हुआ होगा, साइको दिमाग के लिए और उसके बाद सोमैंटिक आपकी बॉडी पर उसका इंपैक्ट आ जाना। soma हमेशा बॉडी को दिखाता है। pathos एक बहुत अच्छा शब्द है, आपने जरूर देखा होगा, पैथोलॉजी, जहां पर हम लोग टेस्ट कराते हैं कि कौन सी बीमारी है उसको एनालाइज करने के लिए, तो pathos हमेशा जाता है आपकी सफरिंग दिखाने को, उसको मैं यहां लिख देता हूं। pathos मतलब सफरिंग, कोई भी परेशानी है या फिर आपकी डिसीज कही जा सकती है, उसको हमेशा pathos से रिप्रेजेंट करते हैं, पैथो में काम चल जाता है। और लॉजी आपने ही पढ़ा होगा, अक्सर स्टडी को दिखाते हैं, चाहे वो बायोलॉजी हो या ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट्स के नाम में भी जो इस्तेमाल करते हैं। तो pathos मतलब आपकी सफरिंग या फिर डिसीज। एक शब्द होता है ऑस्टियो, इसका मतलब होता है बोन्स, शायद मैंने लास्ट टाइम पे दिखाया हो। ऑस्टियो मतलब बोन्स हो जाते हैं, और पैथो ये वाला हो गया पैथ। तो ऐसा माना जाता है कि कई बार, जैसे हमने भी सुना होगा, जो मोटे लोग होते हैं, सुना है, मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा हूं कि हम में से कोई हो तो सोचें सर ये कैसे कैसे कैसे, जो मोटे लोग हैं उनके शरीर में चर्बी जम जाती है, तो उस वजह से जो बॉडी का वेट है उससे कई बीमारियां होने लगती हैं। तो ऐसा माना जाता था एक मिसलीडिंग कुछ भी कहूँगा मैं नहीं कह रहा कि शरीर में जो हड्डियाँ हैं इनके वजन से कई सारी डिसीज होती थी। साइकोपैथी कहा जाता था उस इंसान को जो उनकी डीलिंग करता है, हील भी कर सकता है, उसको साइको, I am sorry, osteopath कहा जाता है। ऑस्टियोपैथी इस प्रोसेस को दिखाने के लिए कि हड्डियों के वजन से कई सारी बीमारियाँ, सफरिंग और डिसीजेस बनती हैं उस वजह से। ऑर्थो का मतलब स्ट्रेट करने से हो जाता है, सीधा करने से हो जाता है। ऑर्थो मतलब स्ट्रेट। और ऑर्थोडोंटिस्ट एक अच्छा शब्द है, जैसे डोंटोज आगे आएगा, डेंटिस्ट दांत कर लो, टीथ को रिप्रेजेंट करने के लिए, और डॉन्शर, डॉन्टिस्ट, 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 ऐसे बहुत सारे शब्दों में आपको दांतों का डॉक्टर दिख जाएगा। अब ऑर्थोडोंटिस्ट है दांत सीधे करने वाला, बिकॉज orthos का मतलब स्ट्रेट से है। पैडोज का मतलब पीईडी वाला, पीईडी वाला, ना कि पीओडी। पीईडी का मतलब हमेशा चाइल्ड से हो जाता है, जैसे पीडियाट्रिशियन, बच्चों के डॉक्टर को पीडियाट्रिशियन कहा जाता है। तो पीडियाट्रिशियन, पैडोज चाइल्ड दिखाने के लिए, और वही सेंस है पैडो डॉन्टिस्ट, आप इसे चाइल्ड डॉक्टर कह दीजिएगा। शब्दों के मीनिंग होते तो मैं बगल में लिख देता इनके, पर मुझे रूट मार्क करना है। तो पैडो मतलब चाइल्ड, डॉन्टिस्ट मतलब दांत वाला, बच्चों के दांतों का डॉक्टर पैडोडोंटिस्ट हो जाता है। पीडियाट्रिशियन बच्चों का डॉक्टर कहा जाता है। डोंटोस टीथ हो गया। एक्सो मतलब बाहर निकालना, एग्जिट, एमिग्रेंट, एग्जाइल, एक्सपेल बाहर निकाल देना, और एक्सोडोंटिस्ट दांत बाहर निकालने वाले को एक्सोडोंटिस्ट कहा जाता है। ये podos है जिसका मतलब पैरों से होता है, फुट से, वो पैरों का डॉक्टर हो गया था ऊपर ही। और प्लेटापस कह दीजिएगा, पहले इसको पकड़ लीजिएगा, एक तरह का मैमल कहा जाता है जिसके फ्लैट पैर होते हैं ईटीसी, जैसे इसको पकड़ लेते हैं। okto और पस उसी फॉर्म में है। podos का एग्जाम्पल आप यहाँ से भी बना सकते हैं, एक हमने भी पढ़ा था स्टेडियम, स्टेडिया, पोडियम, पोडिया। और पोडियम में podos है जो पैरों को दिखाता है, ईएम मतलब आपकी जगह हो जाती है, the place, auditorium place, auditorium, moratorium, sanatorium, aquarium, podium और ऐसे बहुत, स्टेडियम और ऐसे बहुत सारे शब्द। तो पोडियम पैरों की जगह जहाँ से हम खड़े होकर स्पीच देते हैं उसे कहा जाता है। तो यहाँ से हो गया प्लेटिपस एक एग्जाम्पल के तौर पर। podos फुट दिखाता है, वो ज्यादा अच्छा था। Podiatry, हीलिंग ऑफ लेग्स और फुट वीकेंड से। chiro हमेशा हाथ को दिखाता है, हैंड के तौर पर। chiro हैंड को रिप्रेजेंट करता है, तो chiro और उसके साथ पोडिस्ट, पोडो मतलब पैर, chiro हाथ, जो पैरों की बीमारी हाथ से सही कर दे, अक्सर मसाज वगैरह करके उसे कहा जाता है। जो हाथों से पैरों की बीमारी सही कर देते हैं उन्हें कायरोपोडिस्ट कहा जाता है। और okto हम सब जानते हैं, ऑक्टोपस, अक्टूबर पढ़ा दिया है, आठवां महीना हुआ करता था, आजकल नहीं होता, अलग बात है। तो ये हमेशा आठ को रिप्रेजेंट करता है। जल्दी से मैं रिकॉल करूं, आपने बहुत सारी कमेंट्स लिखी हैं। साइक, माइंड और सोल, iatreia हीलिंग सुधारना सही करना, soma सोमनैम्बुलिस्ट वगैरह किसी ने कमेंट भी की थी। हाँ जी, बॉडी को रिप्रेजेंट करता है। Pathos healing, I am sorry, study analysis को दिखा देती है। पैथोलॉजी बेस्ट एग्जांपल है। नहीं, pathos मतलब सफरिंग और डिसीज, I am sorry, वो लॉजी होती है एनालिसिस और स्टडी दिखाने के लिए। pathos मतलब सफरिंग और डिसीज, orthos मतलब स्ट्रेटनिंग, paidos PED वाला बच्चों के लिए और POD वाला पैरों के लिए। odontos में दांत आ गए, chiro में हाथ है और okto में आपके पैर, I am sorry, okto मतलब आठ का एग्जाम्पल रखा जा सकता है। <clears throat> एक और स्लाइड है, ध्यान दीजिएगा। चलिए next, graph is to write, graph मतलब लिखने से हो जाता है। अब वापस चिपका लो ना, चीजें आसान हो जाती हैं जब क्लैरिटी होती है तब। लॉजी, स्टडी, एनालिसिस, ग्राफ मतलब लिखना, graphology analysis of handwriting, graphology analysis of handwriting graphology में आ जाता है। तो ग्राफ मतलब लिखने से हमेशा। कैलो स्पेलिंग भले ही रूट में के के डबल एल है, पर इंग्लिश में हमेशा सी ए एल से जाती है। और जो स्टेनो वाले हैं, पुरुषोत्तम स्टेनोग्राफर से बेहतर शब्द कौन हो सकता है, तो ये हमेशा आपकी ब्यूटी को रिप्रेजेंट करता है। कैलो हमेशा ब्यूटी दिखाता है, कैली कली प्रोनाउंसिएशन में है ब्यूटी। और ग्राफ मतलब लिखना, वैसे ग्राफ तो आपको बहुत जगह दिख जाएगा, ग्राफ लिखना, ग्राफ लिखना, ग्राफ लिखना, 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 कहीं और आ जाए तो वहां भी लिखने से ही आ जाएगा। इधर वाला रूट पता है, उधर वाला रूट पता है, बहुत आसानी से मार्क किए जा सकते हैं। तो कलीग्राफी, कलीग्राफी जहां पर ब्यूटीफुल राइटिंग की बात होती है तो ऑब्वियसली ब्यूटीफुल हैंड राइटिंग को कलीग्राफी कहा जाता है, जहां पर लेटर्स जैसे वो एग्जैक्ट ऐसा लगता है अल्फाबेट उठाकर रख दी है, उसे मार्क कर देते हैं। Then pyge हिप्स को दिखाता है, बटक्स को दिखा सकता है। कली मतलब ब्यूटी, पाइजियन जिसके हिप्स बहुत सुंदर हैं उसे कह दीजिएगा। इसका उल्टा हो जाता है kakos, ये होता है बैड, रूड और हार्श के तौर पर इसका इस्तेमाल कर लेते हैं, बुरे के तौर पर इस्तेमाल कर लेते हैं। तो कैको हो गया, जैसे कैकोफोनी सुना होगा। कैकोग्राफी जहां पर हैंडराइटिंग है हम जैसों की, बहुत बुरी हैंडराइटिंग कह दीजिएगा। कैकोग्राफी जहां पर बुरी हैंडराइटिंग आपको दिखानी होगी वो वहां पर आ जाती है। कैको बुरे के लिए, कैकोफनी बहुत बुरी आवाज, साउंड, क्योंकि फोन मतलब साउंड हो जाता है, और ग्राफी मतलब लिखने से हो गया था। बुरी हैंडराइटिंग कैकोग्राफी, अच्छी हैंडराइटिंग कलीग्राफी। फोटो हमेशा लाइट को दिखाता है, और फोटोग्राफी जहां पर के हम आप सब जानते हैं इतना तो कि कंप्यूटर्स में जीरो वन जीरो वन में लिखते हैं हमेशा। मैंने फोटो खींचा और वो फोटो मेरे मोबाइल में आ गया, तो जितना भी डेटा वहां का था, सीन था, वो कैप्चर होके मेरे फोन में आ गया। लिखा किसने था? उस लाइट ने। अगर लाइट ना हो तो फोटो कैप्चर नहीं किए जा सकते हैं, जितनी ज्यादा लाइट होगी। फोटो हमेशा लाइट दिखाता है। और फोटो यानी कि लाइट से लिखना, लाइट से लिखना इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस, आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस कह दीजिएगा, वो काम फोटोग्राफी करती है। ठीक है, टेली मतलब दूर, डिस्टेंस दिखा दो, फार दिखा दो, टेलीविजन दूरदृष्टि, दूर बैठे ही देख लेते हैं, अपने घर बैठे देख लेते हैं, टेलीग्राम, टेलीग्राफ और ऐसे बहुत सारे शब्द हैं। Telepathy, P A T H Y जैसा, टेलीग्राफ लिखना, वो भी दूर से, तो आपने टेलीग्राफ कह दिया। अखबार का भी नाम है जो वहां लिखता है, आपके घर वो पहुंच जाती है सारी राइटिंग, टेलीग्राफ कह दीजिएगा। बायो मतलब हमेशा लाइफ हो जाती है, बायोलॉजी सबसे बेहतर शब्द है इसी बात को समझाने के लिए। बायो मतलब लाइफ को रिप्रेजेंट करते हैं हमेशा, तो बायो और ग्राफी, बायो मतलब लाइफ, ग्राफ मतलब लिखना, बायोग्राफी किसी की जिंदगी के बारे में लिखना, और उसमें ऑटो लगा दिया, ऑटोबायोग्राफी, ऑटो मतलब खुद से, बायो मतलब जिंदगी, ग्राफ मतलब लिखना, खुद की जिंदगी के बारे में लिखना ऑटोबायोग्राफी। बायोग्राफी किसी की जिंदगी के बारे में लिखना हो सकता है, जैसे कल था मेमोयर्स जो वर्ड था उसके लिए। ये थोड़े कंफ्यूजिंग है, मुझे भी एग्जैक्ट आज पढ़े तो याद है, कल मैं भूल जाऊं, कोई बात नहीं, इतना एग्जैक्ट नहीं, पर रूट काम आपका कर जाएगा, बाकियों को ध्यान रखना। जेराज होता है ओल्ड एज, जो एज दिखाएगा। जेरोन होता है ओल्ड मैन, आदमी को दिखाने के लिए, और senex कहा जाता है सिर्फ और सिर्फ ओल्ड दिखाने के तौर पर। तो इस यहाँ भी iatreia है, वो हीलिंग वाला सेकंड वर्ड जो था हीलिंग के तौर पर। तो जैरा मतलब ओल्ड और हीलिंग, जो बूढ़े लोग होते हैं उनकी जो परेशानियां हैं उनको हील करना, सुधार देना, उनको आप हमेशा जेरेट्रिक्स कह देते हैं। Gerontology, study logy of the old people, जो बूढ़े लोगों को बीमारियां होती हैं उनकी स्टडी करना, उसको आपने जेरेंटोलॉजी में कर दिया। और किसी भी चीज को जब आपको बूढ़ा दिखाना है तो वो बूढ़े हो गए हैं, उस केस में आप उसे सेनेट यूज कर लेते हैं। अक्सर इसका मीनिंग लैकिंग ऑल फैकल्टीज के तौर पर भी यूज किया जाता है। इंटेलिजेंस, बूढ़े हो गए अब उनको कहाँ याद रहता होगा, सेनेट फॉर्म में रख दीजिएगा। ग्राफ मतलब लिखना, चाहे वो कलीग्राफी हो, कली मतलब कैलो वैसे लिखा हुआ है, ब्यूटी कैको उसका उल्टा हो जाता है बैड, पाइजी हिप्स के लिए, फोटो मतलब लाइट है, टेली मतलब दूर का, बायो लाइफ के लिए, और geras old age, geron old man बूढ़े, और senex सिर्फ ओल्ड दिखाने के तौर पर है। डाउट है आप पूछ लो। कुछ एग्जाम्पल्स प्रैक्टिस कर लेते हैं, डायरेक्ट आंसर मत देना, पहले आप पढ़ लो फिर आंसर डिस्कस कर लेंगे।
रोशन, गेट में इंग्लिश भाई मैंने जब क्वालिफाई किया था, क्वालिफाई किया था हक से कह सकता हूं, तब सात सात नंबर की आती थी। सात नंबर की इंग्लिश है, सात नंबर का क्वांट्स है आपका, सात और आठ का टोटल पंद्रह हो जाते थे। मुझे आप भेज देना कि अब का स्टेटस क्या है। मुझे ग्यारह साल हो चुकी हैं गेट क्वालिफाई हुए किए हुए, 2011 में किया था। आशा करता हूं इसका ट्वेंटी परसेंट से काम चल जाएगा। जो आप यहाँ पढ़ोगे तीन महीने में इसके ट्वेंटी परसेंट से आपका काम चल जाएगा, इतनी नहीं आती है। गेट टेक्निकल एग्जाम है, वो अपनी टेक्निकल चीजें आपसे पूछेगा। ऑटोबायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी साहिल हो सकता है, ऑटोग्राफी भी, अरे ऑटोग्राफ तो होता है साहिल, साहिल ऑटोग्राफ तो होता है भाई, ऑटोग्राफ, ये लो खुद का सिग्नेचर ले जाना, ऑटोग्राफ में आ जाएगा। ये शानदार था। चलिए, graph logy analysis of handwriting, क्योंकि ग्राफ मतलब लिखना होता है, एनालिसिस ऑफ हैंडराइटिंग, फर्स्ट का आपका ई हो जाएगा। शिकायत है आप पूछ सकते हैं। कावासाकी बॉक्सर, अरे वाह। कैलीग्राफी, ग्राफ मतलब लिखना, ब्यूटीफुल, अरे बाप रे इंटरनेट ना चला गया हो। ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग जब आप दिखाओगे तो beautiful handwriting, handwriting of an artistic expression, बिल्कुल आर्टिस्ट की तरह, तो वो आपका, जी हाँ, वो आपका यहां पर पहुंच जाएगा। सेकंड का जी होना चाहिए, गलती ना हो जाए मुझसे। पाइजी मतलब हिप्स थे, बटक्स थे, ब्यूटीफुल बटक्स आप कह दीजिएगा तो पजेस्ड ऑफ ब्यूटीफुल बटक्स कह दीजिए, थर्ड का ए हो जाएगा। ककोग्राफी, कैको मतलब हार्श और बैड, ग्राफी मतलब लिखना, हम जैसों की बुरी सुरी सी हैंडराइटिंग, तो नेक्स्ट का आंसर आपका एफ हो गया। जेरेंटोलॉजी, जेरोन था लोगों को, बूढ़े लोग, लॉजी स्टडी, बूढ़े लोगों की स्टडी करना। साइंस, क्योंकि लॉजी साइंस दिखाती है, B answer of the social economic problems of the aged people, बूढ़े लोगों के लिए। ये अच्छा शब्द है, इसको याद रखो, ये शब्द याद रखना बहुत अच्छा है, ये शब्द बहुत अच्छा है। Sixth one, senility, senility to be precise in British English, इसका मतलब होता है लैकिंग वंस फैकल्टीज। मैंने शायद आपको पढ़ाया होगा, फैकल्टी का मतलब टीचर नहीं होता, फैकल्टी का मतलब इंटेलिजेंस, एप्टीट्यूड, नॉलेज होती है। आई रिपीट, फैकल्टी का मतलब इंटेलिजेंस, नॉलेज और एप्टीट्यूड होता है। फैकल्टी एक एब्स्ट्रैक्ट टर्म है, पर मैंने कोचिंग खोली है तो मेरे यहाँ इंग्लिश की स्ट्रेंथ कौन है, ये वाले सर हैं, वो वाली मैडम है, उस केस में ये हमारी इंग्लिश की पावर है, स्ट्रेंथ है, वो फैकल्टी होती है। फैकल्टी मतलब सिर्फ टीचर नहीं होते, वो आजकल होने लगे हैं। फैकल्टी का पहला मतलब आपके दिमाग की पावर, इंटेलिजेंस और नॉलेज होती है। तो जब इंसान बूढ़ा हो जाता है, ये अच्छा शब्द है सेनिलिटी, जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो वो सारी चीजें भूलने लगता है, पता नहीं मैंने चश्मा कहाँ रख दिया था। बूढ़े होने पर इंसान जो अपनी नॉलेज, पावर, स्ट्रेंथ भूलने लगता है और इस तरह की बीमारियां, उसे सेनिलिटी कहा जाता है। एक बहुत अच्छा शब्द है। और एक रूट जो आगे मिल जाएगा आपको, ये जो लिखा है एसेंस जो भी है ये, इसका मतलब होता है ग्रो होना। तो एक शब्द सुना होगा अडोलेसेंट, अडोलेसेंस कह दीजिएगा, ग्रोइंग अडल्ट। तो ग्रोइंग सेनेस, senex मतलब ओल्ड हो जाता है, ग्रोइंग ओल्ड। तो ग्रोइंग ओल्ड के तौर पर आपका सी हो गया सातवें का। और senility lacking, deteriorating old age, बुढ़ापा जब आपकी परेशानी बनता जाए, आप चीजों को भूलते जाते हैं, कमियां आने लगती हैं, उसे कहा जाता है। एक बार रिकॉल कर लो, graphology, graphology, study analysis of your writing, तो वो ई में आ गया। जी हाँ, कलीग्राफी, अगर मेरा गलत हो तो कमेंट कर दीजिएगा। अंकित बहुत अच्छे, सोशियोपैथ बहुत अच्छे, कलीग्राफी ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग जी में आ गया, कली पीजियन ब्यूटीफुल बटक्स तो वो ए में आ गया। ककोग्राफी उल्टा है, तो ककोग्राफी बुरी हैंडराइटिंग एफ पर आ गया। Gerontology study science of old age people, तो उनकी प्रॉब्लम्स डिस्कस कर लो। सेनिलिटी बहुत अच्छा शब्द है, लैकिंग वंस फैकल्टीज, आपकी इंटेलिजेंस एबिलिटी खत्म होती जा रही है बुढ़ापे की वजह से, और growing old is D out there. कुछ और है जरा इनको वापस देखिए। प्रगति शुक्रिया बेटा। हाँ हाँ, आर्टिस्टिक ना हो तब भी उसको कलीग्राफी कहेंगे, लेकिन थोड़ा स्टैंडर्ड होनी चाहिए। हमारी और आपकी साधारण हैंडराइटिंग को कलीग्राफी नहीं कहा जाता, वो अपने आप में एक वर्ड बन चुका है कि जो स्टाइलिश आर्टिस्टिक वाली हैंडराइटिंग होती है, जैसे आपने देखा होगा एक मोटा सा उनके पास पेन होता है जिससे वो बहुत स्टाइल में ड्रॉ करते हैं, आप जानते होंगे या गूगल कर लीजिएगा, उसी को कलीग्राफी बोलते हैं। तो आज वो वर्ड बन चुका है टेक्निकली किसी चीज के लिए, तो हमारा आप उसको एडिट नहीं कर सकते। तो कलीग्राफी एक स्टैंडर्ड तौर पर ही यूज किया जाएगा। अंकित ऑक्टोजेनेरियन जितना मुझे याद है, डिक्शनरी में कंफर्म कर लेते हैं अभी, वो इंसान जेनेरियन मतलब वही ओल्ड एज वाला आदमी हो गया जो अपने 80 की एज में है, 80, 81, 82, 83, 84, 89, उसे कहा जाता है। If I am not wrong, मैं आपके सामने ऑक्सफोर्ड में चेक कर रहा हूँ। ऑक्टोजेनेरियन वो इंसान जो अपनी 80 के दशक में है, जिसकी एज 82, 84 के आसपास है। Vineet Shaw, yes, a person who is between 80 और 89 years old, 80 साल का बूढ़ा हिंदी में लिखा हुआ है।
किशोरावस्था, अतुल, एडोलेसेंट। चलो कुछ शब्द हैं। ग्राफोलॉजी जो है, अब ग्राफोलॉजी क्या होती है? ग्राफ लिखना, logy study, analysis, analysis of handwriting, analysis of handwriting. ये एनालाइज करती है ग्रामर को। अरे मेरी हैंडराइटिंग में ग्रामर क्यों देख रहे हो? हिंदी भी हो सकती है, मैथ्स भी हो सकता है, स्पेलिंग को, सेंटेंस स्ट्रक्चर लिखे गए, ना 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 ना, बिल्कुल नहीं। तो ये गलत स्टेटमेंट है, फर्स्ट वन गलत है। जो कलीग्राफर होते हैं, cooler, heater, leader, manager, dancer, singer, कली, ब्यूटीफुल, ग्राफ लिखने वाला उस इंसान को कहा जाता है। ये आर्टिस्टिक फॉर्म लिखते हैं, बनाते हैं अल्फाबेटिकल सिंबल से। हाँ, ए बहुत शानदार बना दी, बी बहुत शानदार बना दी, एच बहुत शानदार बना दी, हाँ जी बनाते तो हैं, तो सेकंड वन सही है। टाइट स्लैक्स, प्रॉबेबली टाइट कपड़े उनके द्वारा पहने जा सकते हैं जो सुंदर हैं। हाँ, तो जिसकी शरीर सुंदर है वो ऐसे कपड़े पहन सकता है, क्या मना है। ये सिर्फ जनरल परसेप्शन है, इनको स्टैंडर्ड मानकर मत चलिएगा। तो थर्ड वन ठीक है। Cacographic writing is easy to read. <clears throat> क्या को होता है? बैड, बुरा, और बुरी ग्राफ मतलब लिखना, बुरी हैंडराइटिंग आसान होती है पढ़ने में ना, तो ये आपका बेचारा गलत हो गया। फोर्थ वन क्रॉस हो जाएगा। जेरेंटोलॉजी, ये क्या होता है यार, बना लेते हैं। Geron old age people, logy study analysis, aims to help old people live more comfortably. ऐसा कोई एग्जैक्ट इसका मीनिंग नहीं है, ये भी उनकी स्टडी को दिखाता है, पर इनडायरेक्टली इसका आंसर बुक में भी हाँ था, मैं भी बोल देता हूँ, बिकॉज अगर आप एनालिसिस करोगे, रिसर्च करोगे, तो ऑब्वियसली उसको सुधारने के तौर पर ही, बिगाड़ने के लिए तो नहीं करोगे। तो एक तरह से राइटर ने लिखा है कि क्या जेरेंटोलॉजी से हम आशा कर सकते हैं कि बूढ़े लोगों की स्टडी करके उनकी परेशानियों की उनको अच्छी जिंदगी दे सकते हैं। हाँ, this is not true, but perception basis पर आ सकता है, गलत नहीं, गलत नहीं होगा। जो सेनाइल है वही ओल्ड पीपल है, ये बूढ़े होते हैं। सेनाइल मैंने बताया था जो भूल जाते हैं, senility, lacking all possession, lacking all faculties, जब दिमाग से कुछ बचा ही नहीं है आपके। तो जो सेनाइल पीपल है ये बूढ़े होते हैं, हाँ भूल जाते हैं, नहीं नहीं सामने वाला लिख रहा है, लेकिन विगरस, एनर्जी भरी होती है इनमें और मेंटली एक्टिव होते हैं, मेंटली एक्टिव नहीं होते, भूल जाते हैं तो सारा। तो आपका ये छठवां मैंने क्यों राइट कर दिया, छठवां आपका गलत स्टेटमेंट है, छठवां गलत है। एक ऐसी सोसाइटी में जो कि यंग लोगों को मानती है, वर्शिप करती है, यानी प्रायोरिटी यंग लोगों को है, तो जो सेनेसेंस है, सेंस मतलब वही ग्रोइंग, और सेनस, senex ओल्ड, जो बूढ़े लोग होने वाले हैं, बूढ़े हो रहे हैं, क्या वो अट्रैक्टिव नहीं होंगे? बिल्कुल नहीं होंगे, बिकॉज हाँ वो सोसाइटी जो यंग लोगों को मानती है, उनकी पूजा करती है, वहां पर बूढ़े लोगों की प्रायोरिटी शायद नहीं होगी। तो सातवां आपका गलत हो जाएगा। I am sorry, I am sorry, क्या कर रहा हूं मैं, वही प्रेजेंस ऑफ माइंड वाली बात है। सातवां सही है, आई एम सॉरी, ये मुझे इरेज करना होगा। सातवां बिल्कुल सही है, वो सोसाइटी जहां पर बूढ़े लोगों को प्रायोरिटी देते हैं, क्या जहाँ पर यंग लोगों को प्रायोरिटी देते हैं, क्या वो बूढ़ों को अट्रैक्टिव नहीं मानेगी? बिल्कुल नहीं मानेगी, सही बात है ये। शिकायत है आप पूछ सकते हैं। <clears throat> बबलू हाथ जोड़कर माफी, एसएससी स्टेनो की विश्व का अलग से एग्जाम नहीं है जो ये कह देगा कि ये रूट वर्ड मैं नहीं पूछूँगा, ये पूछूँगा। वोकैबुलरी कितनी भी कर लो कम है, कभी भी कोई नया शब्द कहीं से भी आ सकता है। ग्रामर की लिमिट मान भी सकता हूं कि इतने से काम चल जाता है, वोकैब की कोई लिमिट नहीं है। तो ऐसा मत सोचिए हाथ जोड़कर विनती कि ये यहाँ पर आ सकता है कि नहीं आ सकता, कहीं भी कुछ भी आ सकता है। किताबें अभी भी वही पढ़ा रही हैं, कीप योरसेल्फ नहीं होता। मैं तीन साल से पढ़ा रहा हूं, जब से यूट्यूब पे डाला लोगों ने कमेंट करना शुरू किया कीप योरसेल्फ होता है, अब वो तो स्टेनो नहीं पूछ लिया जबकि किताबें मना करती हैं। तो ऐसा कोई डिफाइंड सिलेबस नहीं है कि इस जोन के बाहर स्टेनो, सीजीएल, बैंक नहीं जा सकती, कुछ भी कहीं भी आ सकता है। वोकैब की तो वास्तव में कोई लिमिट नहीं है। और चंद शब्द और हैं, इनको और पढ़ लीजिए, आगे देखते हैं। <clears throat> वेदांश क्यों मजाक कर रहे हो? क्विन क्वेजनरियम, अरे भगवान सोचना पड़ेगा, पहले पढ़ लो सारे, पहले सारे पढ़ लो फिर आंसर कर लेंगे। दो मिनट के लिए मैं हट जाता हूँ, लास्ट में जो लिखा है आप आराम से पढ़ लो फिर देख लेंगे। रश्मि कुटाई, क्योंकि आपने थर्ड का डी लिखा है, डी तो है ही नहीं। अंकित शुक्रिया भाई। हाँ जी बबलू, इसीलिए मैंने कहा शॉर्ट हैंड की बात करेंगे तो मैं शांत हूँ। वोकैबुलरी की कोई लिमिट नहीं है, कोई भी शब्द कहीं से भी आ सकता है। दिल से कह रहा हूँ, प्लीज ऑकवर्ड मत मानिएगा। जरूर सीडीएस। नाइन्थ वाला जीएस में आया था इस बार, ब्लड प्रेशर के लिए क्या यूज करते हैं? अरे वाह, अरे वाह, इतना बड़ा वर्ड। <clears throat> अतुल। फुट डॉक्टर, पैरों का डॉक्टर, तो मैं शब्दों को ही समझा देता हूं, फुट डॉक्टर बाद में आ जाएगा। पोड, पोडियम, पैर। आयट्रिस्ट, हीलिंग, हीलिंग डॉक्टर ही करता है, तो ये अपन ने पकड़ लिया। क्या बाकी शब्द अच्छे हैं? ऑस्टियो, बोन, पैथ, ऑस्टियोपैथी पहले पिक कर लेते हैं। जो बोन्स की वजह से शरीर में दिक्कतें आती थी उनकी स्टडी करने वाले को osteopath कहा जाता है। ये फुट डॉक्टर नहीं है। कायरो मतलब हाथ होते हैं, प्रैक्टिशनर जो हाथों से मसाज करता है, अक्सर बीमारियां सीधी करने के लिए, मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं करता है, उसको आपने कायरोप्रैक्टर कह दिया, कायरो प्रैक्टिशनर कह दिया। हैंडराइटिंग का क्या चाहिए? एक्सपर्ट, एनालिसिस्ट, चलो ठीक है। ग्राफ मतलब लिखना, लॉजी, स्टडी, एनालिसिस, तो ग्राफोलॉजिस्ट ही हो जाएगा। क्या बाकी गलत है? कायरो मतलब हाथ, हैंडराइटिंग नहीं। और ग्राफर मतलब ब्यूटीफुल, लिखने वाला, तो हाथों से लिखने वालों को कायरोग्राफर कहा जाता है। सर हाथों से लिखते हैं भाई, आजकल टाइपिंग आ गई ना, टाइपिंग करके लिख देते हैं, उसको टाइपोग्राफर कहा जाता है। टाइपोग्राफर, कायरोग्राफर, हाथों में उल्टा बोल गया मैं, कायरोग्राफर हाथों से लिखने वाला, टाइपोग्राफर टाइप करके लिखने वाला, और बुरी हैंडराइटिंग लिखने वाला वो आपका ककोग्राफर है। कलीग्राफर ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग वाला, ककोग्राफर बुरी हैंडराइटिंग वाला। मेंटली इमोशनली डिस्टर्ब्ड, तो मेंटल आएगा तो साइको तो आएगा। अब साइकोलॉजिकल दिमाग से संबंधित डिस्टर्बेंस होना जरूरी नहीं है। साइकोपैथी, पथी मतलब हमेशा सफरिंग और डिसीज होती है, परेशानी होती है, तो पथी साइको दिमाग वाली परेशानी, ये आंसर आ गया इसका भी हो जाएगा। साइकिक होता है एक्स्ट्रा सेंसरी, जिसके पास सिक्स्थ, ये अच्छा शब्द है, सिक्स्थ सेंस है उसको साइकिक कहा जाता है, सिक्स्थ सेंस जिसके पास है। ओरिजिनेट मतलब जनरेट होना, इन दी इमोशंस मतलब माइंड में, साइको जनरेट जैसा कुछ होगा, साइकिक सिक्स्थ सेंस वाला। साइकोजेनिक ये आ गया ना, जनरेट, साइको दिमाग में जनरेट होने वाला, आंसर बी हो गया इसका। और साइको एनालिटिक दिमाग की चीजों की एनालिसिस करने वाला, साइको एनालिटिक कर दीजिएगा। डिस्क्राइबिंग द बॉडी, बॉडी मतलब soma की परेशानियां जो इमोशंस से रिलेट करती हैं, इमोशन मतलब फिर वही दिमाग आ गया आपका, तो psychosomatic, soma body, psycho emotions relation चलेगा आराम से। साइकोपैथी तो भाई साहब बीमारी हो जाती है, परेशानी हो जाती है दिमाग की, और ये यहाँ पर बॉडी है और बॉडी सिर्फ एक ही में है, soma में आ जाएगी। साइकाइट्रिस्ट, आइट्रिस्ट, हीलिंग, साइको दिमाग की चीजों को हील करने वाला साइकाइट्रिस्ट, साइकाइट्रिक से रिलेटेड कही जा सकती है। गम स्पेशलिस्ट, गम कहाँ होता है? टूथ, डॉन्टिस्ट कुछ आएगा, पर यहां तो ये भी डॉन्टिस्ट है, ये भी डॉन्टिस्ट है, ये भी डॉन्टिस्ट है, तो कौन सा?
तो पहले पकड़ लेते हैं पेरीफेरल्स, पैरामीटर बाहर का, और जो बाहर का होता है गम वगैरह, उसके लिए गम स्पेशलिस्ट पेरिडोंटिस्ट ही हो जाता है, पीरियोडोंटिस्ट। ये होता है पेडोडोंटिस्ट। पेडो क्या था? पेडो मतलब था चाइल्ड, और बच्चों के दांतों का डॉक्टर को पेडो चाइल्ड वाला, और डोंटिस्ट दा, दांतों का, तो बच्चों के दांतों का डॉक्टर आपका child teeth expert doctor pedodontist में आ जाता है। एंडो होता है विद इन, एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक कुछ दिन पहले डिस्कस किया था, अंदर ही अंदर, तो रूट कैनाल वगैरह जो आपका है वो आपके डॉक्टर ये कहा जाता है। एक और होता है एक्सोडोंटिस्ट, ये नीचे लिखा है एक्सो बाहर निकाल देना, डोंटिस्ट दांत, दांत बाहर निकालने वाले को, ये पूछा ही है वैसे तो टूथ एक्सट्रैक्शन, तो उसको आपने एक्सोडोंटिस्ट कह दिया। ऑर्थो सीधा करना, डोंटिस्ट दांत सीधा करने वाले को ऑर्थोडोंटिस्ट कहा जाता है। एंडोडोंटिस्ट अंदर ही अंदर रूट कैनाल वगैरह के लिए हो गया। ब्लड प्रेशर का अपरेटस, तो मीटर अपरेटस में होते हैं मीटर मीटर मीटर, पर थर्मा हीट दिखाता है तो थर्मामीटर हीट के लिए हो गया। बैरोमीटर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए, और ब्लड प्रेशर निकालना है तो स्फिग्मोमैनोमीटर इस कैटेगरी में रखा जा सकता है। सिग्मो स्फिग्मोमैनोमीटर मैंने लास्ट टाइम पर भी आपको बताया था। प्रिडिक्शन ऑफ पाम रीडिंग, तो प्रिडिक्शन होता है मेंसी, और पाम रीडिंग हाथ, कायरो, कायरो मेंसी जैसा कुछ होता होगा। कायरोग्राफी हाथों से लिखना, कायरोग्राफर लिखने वाला। कायरोपॉडी, पोडियम पैर, पैरों को हाथों से सही करना, मसाज वसाज करने वाला। और कायरो हाथ, मेंसी देखकर प्रोफेसी करना, यानी कि प्रिडिक्शन करना, फोरटेल कर देना, कायरोमेंसी में आ जाएगा। Possessed of a shapely posterior, जो पोस्ट मतलब होता है पीछे, तो पीछे मतलब बैक हो गया, जिसके हिप्स बहुत शानदार हैं, सुंदर हैं, उसे आप इस तौर पर रख सकते हैं। कलीग्राफी, ये तो ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग थी, कली मतलब ब्यूटी, हिप्स, यही आंसर है। अडोलेसेंट, ग्रोइंग अडल्ट, किशोरावस्था में हम लोग रख लेते हैं। आर्टिस्टिक हैंडराइटिंग, वैसे तो याद हो गया होगा कलीग्राफी, पर फिर भी ब्यूटी और ग्राफ लिखना, ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग आर्टिस्टिक हैंडराइटिंग में आ गया। कायरो हाथों से लिखना है, ब्यूटीफुल होना जरूरी नहीं है। और ग्राफोलॉजी लिखने की एनालिसिस करने वाला, analysis, graphology, analysis of handwriting we can say. Growing old, ये सेंट वेंट था और ओल्ड में वो सेनाइल था, तो सेनेसेंट जैसा कुछ बन जाएगा। सेनाइल होता है लैकिंग ऑल फैकल्टीज, जब बुढ़ापे में चीजें भूलने लगते हैं उसे कहा जाता है। जेरियाट्रिक, तो जेरिया था आपका ओल्ड एज से संबंधित, और iatric healing, psychiatrist, podiatric, obviously healing of the old age, बुढ़ापे की जो परेशानी है उनको हील करने वाला। और senex ओल्ड, एसेंट, एडोलेसेंट जो वहां पर था, ग्रोइंग ओल्ड कह दीजिएगा। और medical speciality dealing with the aged, बूढ़े लोगों से जो स्पेशलिटी है, इसका मेरा आंसर गलत था। Gerontology study of the people कहा जा सकता है। जेरिएट्रिक्स और कायरो मेरा गलत था, मेरा आंसर ए था जबकि इसका आंसर बी है, क्योंकि जेरन मतलब वही ओल्ड एज, आइट्रिक्स मतलब उनको हील करना। तो मेडिकल स्पेशलिटी पता नहीं, मुझे नहीं पता, माफ करना, 14 के लिए 14 का मेरा आंसर ए था जो गलत था।
किताब में इसका आंसर बी है, जो मुझे मेरे लिए अभी भी कंफ्यूजिंग है। तो 14 मेरे पे छोड़ दो, मैं एक बार और कंफर्म कर लूंगा। बाकी कुछ भी शिकायत है आप बाखूबी पूछ सकते हैं। शुक्रिया फॉर बीइंग हियर आप सभी को। I hope it was a worthy session, काफी सारे root words के साथ जो बहुत अच्छे थे। ये सारे शब्द जो देखने में इतने भयानक थे, बड़े प्यार से डिराइव हो गए if we are aware of of the root words. ठीक है।